Vande Mataram dear students. Today we will see the second part of Unit 7 of English subject of Standard 8 and the second part of Unit 7 is the continuity of part 1 video. तो बच्चों अपने इस वीडियो में क्या देखेंगे? अपने इस वीडियो में A Visit to Cambridge की स्टोरी देख रहे थे ना यूनिट सेवन की, उसको अपने कंटिन्यू करेंगे। ओके, फिरदौस कंगा जो लेखक है वो स्टीफन हॉकिंग को मिलने जाते हैं और वहाँ पे वो दोनों बातें करते हैं। ओके, तो अब आगे देखते हैं क्या हुआ। A lot of people seem to think that disabled people are chronically unhappy. I said, I know that's not true myself. Are you often listen, uh, laughing inside? अब लेखक है वो कह रहे हैं कि मुझे ऐसा लगता है कि ज़्यादातर इन लोग हैं वो उन आ, समझ ऐसा समझते हैं कि जो डिसेबल्ड पीपल है वो समय पूर्वक क्रॉनिकली यानी समय पूर्वक नाखुश ही रहते हैं समय समय पे, और मेरे हिसाब से वो सही नहीं है। और फिर मैंने पूछा कि क्या आप अंदर अंदर हंस रहे हो? फिर क्या हुआ? About three minutes later, he responded, I find it amusing when people patronize me. And do you find it annoying when someone like me comes and disturbs you in your work? फिर तीन मिनट बाद स्टीफन हॉकिंग ने जवाब दिया कि मैं, मुझे दिलचस्प लगता है, एम्यूजिंग यानी दिलचस्प लगता है जब लोग मुझ पे कृपा दिखाते हैं या दया दिखाते हैं, पेट्रोनाइज यानी कृपा करना। और फिर मैंने पूछा कि क्या आपको एनोइंग यानी कि गुस्सा आता है जब मेरे जैसे कोई आप आकर आपको आपके काम में डिस्टर्ब करता है? The answer flashed yes. Then he smiled his one-way smile, and I knew without being sentimental or silly that I was looking at one of the most beautiful men in the world. तो सेंटिमेंटल यानी कि भावुक। तो उनका फिर जब मैंने ऐसे पूछा तो उनका जवाब हाँ आया और फिर उन्होंने एक तरफी स्माइल किया और मुझे पर, पता चल गया भावुक हुए, हुए बिना या फिर मूर्ख दिखे बिना कि मैं इस दुनिया के सबसे ज़्यादा ब्यूटीफुल इंसान को अभी देख रहा था। A first glimpse of him is shocking because he is like a still photograph. As it all those pictures of him in magazines and newspaper have turned three-dimensional. अब क्या कह रहे हैं कि पहली बार आप जब उसको देखो, उसकी ग्लिम्स यानी कि पहली जो झलक होती है वो आश्चर्यपूर्वक होती है क्योंकि वो एक फोटोग्राफ के जैसे ही है और जो जितने भी उनके मैगजीन और न्यूज़पेपर में फ़ोटो है वो थ्री डायमेंशनल हो ऐसे लिख लगने लगते हैं अपने को।
Then you see the head twisted sideways into slump, the torso shrunk inside the pale blue shirt, the wasted legs. You look at his eyes, which can speak still, and they are saying something huge and urgent. It is hard to tell what. अब लेखक है उनको डिस्क्राइब कर रहे हैं कि वो कैसे अपना सिर यहाँ से वहाँ हिलाते हैं और कैसे ही वो ब्लू शर्ट के अंदर ऐसे मुरझा कर बैठे हुए हो, ऐसे दिख रहे हैं। उनके पैर है वो बिल्कुल निकम्मे हैं और उनकी आँखें हैं वो बोल सकती हैं और जैसे कि कुछ बहुत ही बड़ा हो और अर्जेंट हो, पर अपने समझ नहीं पाते कि वो क्या बोलना चाहते हैं। But you are shaken because you have seen something you never thought could be seen. पर आप ऐसे ध्रुज जाते हो, शेक हो जाते हो, क्योंकि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि आप ऐसा भी कुछ देख सकते हो, ऐसा आप देखते हो इसलिए। Before you like a lantern whose walls are worn so thin, you glimpse only the light inside is the incandescence of a man. Incandescence यानी कि इनर ग्लो और लाइट, यानी अंदरूनी अपनी जो आ, क्या होती है, अंदरूनी अपनी चमक होती है उसकी तरह। और उससे पहले कि उनके जो वॉल्स, वॉल्स यानी उनका शरीर, उनके शरीर के बारे में बात कर रहे हैं, जो बिल्कुल पतले पतले हैं, वो क्या दिखाते हैं कि अंदरूनी कितनी चमक है वो दिखा रहे हैं। The body almost irrelevant, exist only like a case made of shadows. और उनका शरीर है वो बिल्कुल व्यर्थ दिखता है, इरेलेवेंट यानी व्यर्थ दिखता है कि जो पूरे शेडोज से यानी अलग-अलग कलर से भरा हुआ एक केस हो या अपने गमला कहते हैं ना, उसके जैसे हो वैसे ही लगता है। So that I know believer in internal souls know that this is what each of us is, everything else an accessory. Accessory यानी कि एक्स्ट्रा जो हो। तो इसलिए मैं अब अपने अंदर के जो आत्मा है उस पे विश्वास नहीं करता हूँ और यही सब है, बाकी सारा तो क्या है, एक्स्ट्रा है। What do you think is the best thing about being disabled? I had asked him earlier. मैं उनसे पहले पूछ सक, पूछ लिया होता कि आपको क्या लगता है कि डिसेबल्ड होने में सबसे ज़्यादा अच्छी बात क्या है। I don't think there is anything good about being disabled. और फिर उन्होंने कहा कि मुझे ऐसा नहीं लगता कि डिसेबल्ड होने में कोई अच्छी बात भी है।
I think I said you do discover how much kindness there is in the world. फिर मैंने कहा, मुझे लगता है कि आपने इस दुनिया में कुछ ना कुछ तो डिस्कवर किया होगा कि कोई आप पे दया दिखा रहा है, कि कोई आप पे कृपा दिखा रहा है, ऐसे। Yes, he said, it was a disadvantage of his voice synthesizer that it would convey no inflections, no shade or tone. तो यहाँ पे इन्फ्लेक्शन यानी rise and fall of the voice in speaking, यानी अपने जब बोलते तो ऊपर टोन में बोलते, नीचे टोन में, है ना। पर वो जो सिंथेसाइजर था, उनकी मशीन थी, वो तो ऐसे ही बोल रहे थे एक ही टोन में। तो उन्होंने कहा कि हाँ, मेरा एक डिसएडवांटेज क्या था कि मेरी आवाज़ जो बोल रही थी उनमें ना ही तो कोई शेड्स थे, ना ही तो कोई टोन था उसमें। And I could not tell how enthusiastically he agreed with me. और फिर मैं बोल भी नहीं पा रहा था कि वो कितने खुशी पूर्वक मेरे साथ एग्री कर लिया था उन्होंने। Every time I shifted in my chair or turned my wrist to watch the time, and I wanted to make every one of our thirty minutes count. I felt a huge relief and exhilaration in the possibilities of my body. और फिर जैसे ही मैं मेरी चेयर को ऐसे शिफ्ट कर रहा था, घुमा रहा था, या मेरे हाथ को टाइम देखने के लिए मोड़ रहा था, तो मैं सोच रहा था कि जितनी भी मुझे थर्टी मिनट्स मिली है वो मैं काउंट कर कर के पसार करूँ, क्योंकि मुझे बहुत ही ज़्यादा रिलीफ, शांति मिल रही थी, आनंद, एक्सिलरेशन यानी आनंद मिल रहा था मेरे शरीर में। How little it mattered then that I would never walk or even stand. और फिर मेरे लिए ये बहुत छोटी बात थी कि मैं कभी चल भी नहीं पा रहा था या खड़ा भी नहीं हो पा रहा था। वो मेरे लिए बहुत छोटी बात हो गई थी उनको देखकर, क्योंकि मेरी जो खामी थी वो उनके सामने तो कुछ भी नहीं थी। इसलिए अब मेरे को बहुत शांति और मिल रही थी और मुझे मेरी जो तकलीफ़ें थी वो उनके सामने छोटी छोटी लगने लगी थी। ओके, तो बच्चों आप लोगों को यहाँ तक स्टोरी समझ में आ गई? ओके, तो अब अपने क्या करेंगे, इस स्टोरी को नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे, राइट? और आपको क्या करना है बोलो? यस, आपको यहाँ तक की स्टोरी को वापस पढ़ना है। जो न्यू वर्ड्स है सारे, जैसे कि ये यहाँ पे है, इन सबको आपको एक्स्ट्रा रफ नोटबुक में लिखना है। ओके, वंदे मातरम।